श्री कृष्ण जन्मभूमि विवाद मामले में आज सीनियर जज सिविल डिवीजन ज्योति सिंह की अदालत में करीब एक घंटे बहस चली है। तमाम दलीलें दोनों पक्षों से दी गई हैं और ऐसे में अब जो अग्रिम तारीख इस पूरे मामले की जो कोर्ट ने फिक्स की है वो है 20 जनवरी। 20 जनवरी को दोनों पक्ष फिर से उपस्थित होंगे और आगे की जो कहा जाए सुनवाई होगी। इस समय हमारे साथ बात करने के लिए जो श्री कृष्ण जन्मभूमि मुक्ति न्यास के अध्यक्ष और इस मामले में जो मुख्य पक्षकार हैं महेंद्र प्रताप सिंह हैं, जो लगातार इस लड़ाई को आगे ले जा रहे हैं। वकील साहब, किस तरह से आज रहा है? करीब एक घंटे सुनवाई चली है, तमाम दलीलें दी गई हैं, क्या क्या रहा कोर्ट?
देखिए, आज हमने विशेष रूप से माननीय न्यायालय से अनुरोध किया था कि वहाँ पर स्टेटस को कर दिया जाए, क्योंकि जो मस्जिद है, जो पहले मंदिर था और अब भी मंदिर है, उसको जो मस्जिद बना दिया है, तो उसकी दीवारों पर जो बने हैं अवशेष, हिंदू अवशेष हैं, उन्हें तोड़ने का प्रयास कर रहे हैं।
हम्म, हम्म।
तो हमने कहा कि भाई वह कमीशन कमीशन भी जाए और स्टेटस को कर दिया जाए, जिससे तोड़ फोड़ वहाँ किसी तरह की नहीं हो। दूसरा विषय था कमीशन भेजने का, तो हमने न्यायालय से यह भी अनुरोध किया कि वहाँ कमीशन भेजा जाए, उस पूरे परिसर की वीडियोग्राफी की जाए, फोटोग्राफी की जाए। और
आप वीडियोग्राफी फोटोग्राफी की क्यों मांग कर रहे हैं?
इसलिए कर रहे हैं कि वो चेंज कर रहे हैं स्टेटस को। वहाँ पर जो चिन्ह बने, अवशेष बने हैं,
यानी वो तो उस समय की ए, कहा जाए जियोग्राफिकल स्ट्रक्चर को बदलना चाहते हैं।
उन, उन, जो हिंदू स्थापत्य कला के जो अवशेष हैं, जो वहाँ पर शंख बने हैं, चक्र बने हैं, कमल के फूल बने हैं, उन्हें वो हटा रहे हैं, क्योंकि वो हिंदू संस्कृति से बिलोंग करते हैं।
हम्म। कब से बने हुए हैं?
ये सोलह सौ उनहत्तर से बने हुए।
सोलह सोलह
हाँ, ये वही स्ट्रक्चर है।
यानी जब औरंगजेब ने यहाँ शाही ईदगाह मस्जिद बनाने का आदेश दिया था।
तोड़ा था। हाँ, सोलह सौ उनहत्तर में औरंगजेब ने जब इसे तोड़ा था तो तोड़ने में क्या हुआ था, ये मंदिर है और मंदिर के सिर्फ दीवारें वही हैं, स्थापत्य कला वही है, स्ट्रक्चर वही है, सिर्फ उसका ऊपर का गुम्बद इन्होंने चेंज कर दिया। तो दीवारों पर आज भी शंख, चक्र, पद्म, ओम सब बने हुए, उन्हें ये हटा रहे हैं वहाँ से, जिससे कि ये सो नहीं हो जाए कि ये हिंदू स्थापत्य कला के, हिंदू संस्कृति के अवशेष है, क्योंकि इस्लाम में ये होता नहीं है कहीं।
हम्म।
तो इनको ये जान करके हटा रहे हैं। तो हमने माननीय न्यायालय से अनुरोध किया था कि वहाँ की वीडियोग्राफी करा ली जाए, फोटोग्राफी करा ली जाए और न्यायालय अपने सामने रिपोर्ट मंगा ले।
हम्म। क्या रहा कोर्ट का, क्या रुख रहा?
कोर्ट में एक और बड़ा महत्वपूर्ण विषय था आज नमाज को लेकर के। हमने नमाज को लेकर भी कहा कि भाई वहाँ नमाज नहीं पढ़ी जाती थी, अब क्यों नमाज पढ़ना शुरू हुआ है? तो आज बहस हुई दोनों पक्षों पर, वो पक्षकार भी मौजूद थे। और अब इसमें 20 जनवरी माननीय न्यायालय के द्वारा लगाई गई कि 20 जनवरी को इन सभी विषयों पर एक बार पुनः बहस होगी।
और भी कई सारे पक्षकार निकलकर सामने आए हैं, उन्होंने भी अपनी याचिका दाखिल की है, उसको लेकर क्या है, उस, उस, उन, उनके चीज़ों को किस तरह से कोर्ट एंटरटेन कर रही है?
नहीं, उनके उनके मुकदमों को भी कोर्ट के द्वारा स्वीकार किया गया है। अभी वो मुकदमा में कि ये विपक्षीगण अपियर नहीं हुए हैं, तो विधिवत रूप से मुकदमे चल रहे हैं और सेम हमारे साथ ही है मुकदमे, तो उसमें जब अपियर हो जाएंगे तो वो ट्रायल चलेगा।
हम्म।
हमारा ये दो साल पुराना मुकदमा है, तो इसलिए इसमें ट्रायल चल रहा है।
ट्रायल चल रहा है, तो आपको लग रहा है कि सुनवाई में तेजी आई है?
बिल्कुल तेजी आई है, निश्चित रूप से तेजी आई है।
तेजी आई,
और हमने न्यायालय से अनुरोध किया था कि इसे डे टू डे सुन लिया जाए, डे टू डे सुन लिया जाए तो इसकी स्थिति बिल्कुल क्लियर हो जाएगी।
रेगुलर बेसिस पर सुनवाई हो, हियरिंग हो।
सुनो भाई, हमने न्याय।
देखिए, जब कोई, जब अब श्री कृष्ण जन्मभूमि आस्था से जुड़ा मामला है, रामलला के बाद श्यामलला का ये आंदोलन संत समाज में भी एक बड़े स्तर पर लगा, इसमें कहा जाए इस मुद्दे को कहीं ना कहीं संत समाज इसको एक आगे बढ़ाना चाहता है और जब भी सुनवाई होती है तमाम जो संतगण हैं वो कोर्ट में उपस्थित रहते हैं। तो क्या लग रहा है महाराज जी, आज सुनवाई हुई है तो कुछ उम्मीद लग रही है आगे भविष्य में चल के कुछ?
भैया हमें एक बहुत ज़्यादा दुख हुआ, तकलीफ हुई इस बात की कि इसमें जो हिंदू वकील लगे हुए हैं, इसके लिए हमें बहुत तकलीफ हो रही है।
हम्म।
विपक्ष में जो लगे हुए हैं ये खिलाफ हमारे, जो हाँ जो सारे हिंदू पक्ष लगा वो बहुत गलत लगा।
यानी जो शाही ईदगाह मस्जिद की तरफ से भी हिंदू पक्ष,
हमारे वकीलों से ये कहना है कि भैया हाथ जोड़ के प्रार्थना आपसे, 20 जनवरी लगी है, 20 जनवरी को एक हिंदू वकील दिखाई ना दे।
आपको लग रहा है कि, कि इस पूरे मसले पर पूरा हिंदू समाज एकजुट होना चाहिए।
हाँ ये हाँ हाँ एकजुट होना चाहिए और
क्या कहना चाहिए, क्या कहना चाहेंगे?
सनातन धर्म और हिंदू धर्म सबसे प्राचीन धर्म है।
हम्म,
उसकी रक्षा करना सभी का कर्तव्य है।
हम्म,
और उसकी रक्षा में अगर किसी भी तरह की बाधा आती है तो वह न्यायोचित नहीं है।
हम्म।
और हमें न्याय प्रक्रिया पर पूर्ण भरोसा है कि वह इसकी सुनवाई सही।
क्या लग रहा है सर, जो रामलला के बाद श्यामलला एक बहुत बड़ा आंदोलन बनने वाला है अयोध्या के बाद?
यह मैं नहीं कह सकता हूँ आंदोलन की बात, लेकिन बात यह है कि यह धर्म के प्रति है और धर्म सदा विजयी रहा है और विजयी ही रहेगा।
हम्म।
सत्य कभी भी नहीं मरता है।
लगातार सर ये चर्चाएँ चल रही हैं कि जल्दी धर्म संसद बुलाई जाएगी, इस तरह की बातों को क्या लेकर क्या कहना है?
देखिए, अब आगे क्या प्रक्रिया होती है, पहले न्यायालय को अपनी प्रक्रिया पूर्ण कर लेने दीजिए, उसके बाद जो भी आगे के कार्यक्रम होंगे आप लोगों के पास आते रहेंगे, जो भी होना है।
आते रहेंगे। अब लगातार ये भी चर्चा चल रही है कि इस मुद्दे को धार देने के लिए बीजेपी मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ को मथुरा से चुनाव लड़ा सकती है, इस पर क्या कहना है?
बिल्कुल लड़ना चाहिए योगी जी को, मथुरा और वृंदावन में आना चाहिए।
हम्म, हम्म।
योगी आएँगे जब भी विकास हो भी रहा है और आगे भी होगा और डेवलप बहुत ज़्यादा होगा।
क्या लग रहा है इस, इस मुद्दे का भी हल निकल पाएगा?
योगी जी आएँगे तो बिल्कुल निकल पाएगा। योगी जी आएँगे तो बिल्कुल जुड़ेगा।
लेकिन मामला सब जुड़े
लेकिन हमारी बात आप पूरी होने दो, हम जो कहना चाहते हैं वो कहने दो। हमें हिंदू वकीलों से रिक्वेस्ट है, हाथ जोड़ के प्रार्थना करते हैं हम इनसे, इसलिए कि आप सबको हम करो। आप भूखे तो नहीं मर रहे, आपके बच्चे भूखे तो नहीं मर रहे, अब भूखे मर रहे तो बताइए, आइए हमारे साथ। भाई आप जो ये कर रहे हैं कि हमारे बिहारी जी के खिलाफ करो और हिंदुओं के खिलाफ हो रहे, किस लिए, किसके लिए? कर्म ही प्रधान बताया गया है। अरे कर्म करो तो अच्छे करो, बिहार जी के लिए लड़ रहे हो, अरे ऐसा क्यों भाई? आप कौन से भूखे मर रहे हैं? भूखे मर रहे हैं तो बताइए। इसलिए हिंदू जो है गद्दार कहा जाता है इन जैसों की वजह से। मैं जो आप जो कहना चाह रहा हूँ, आप सुनिए मेरी बात।
तो आप समझ सकते हैं ये तमाम जो संतगण हैं इसलिए ये आहत हैं कि दूसरा जो पक्ष है शाही ईदगाह जो मस्जिद ट्रस्ट की तरफ से जो पक्ष है उसमें कई सारे जो हिंदू कहा जाए अधिवक्ता हैं वो उस पक्ष की कानूनी लड़ाई लड़ रहे हैं, इसलिए ये तमाम जो कहा जाए संतगण हैं वो कहीं ना कहीं आहत नज़र आ रहे हैं। और अब इस मामले में बीस तारीख रखी गई है नेक्स्ट हियरिंग की डेट। अब देखना यह है कि बीस तारीख को कोर्ट का क्या रुख रहता है। तमाम जो कहा जाए जो एप्लीकेशंस कोर्ट में लगाई गई हैं उसकी स्थिति की समीक्षा सीनियर जो जज सिविल डिवीज़न है वो करेंगे। और ऐसे में अब जो, जो कहा जाए ये मुद्दा है वो लगातार गर्माता हुआ नजर आ रहा है। मथुरा से नितिन उपाध्याय, ABP Ganga.
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।